हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे खोए वाली बर्फ़ी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने एक स्टील का पैन लिया है, आप कोई भी ले सकते हो, और उसमें डाला है सिर्फ थोड़ा सा पानी, आधा गिलास जितनी मैंने बर्फ़ी बनानी है, क्योंकि खोआ मेरे पास ऑलरेडी बना हुआ है। अगर आपको नहीं पता तो मैं लिंक डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि छोटी जो कटोरी है वो मैंने चीनी की ली है, क्योंकि मैं थोड़ी सी ही बर्फ़ी आपको बना के दिखा रही हूँ। अगर आपने ज़्यादा बनानी है तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में डालिए। आपको जो चाशनी बनानी है वो एक तार वाली या दो तार वाली नहीं बनानी, आपको सिर्फ सिंपल जो गाढ़ा एक घोल होता है वही बनाना है आपको। यहाँ पर मैं बना के दिखाती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें उबाल आ चुका है। आपको ये नहीं देखना कि एक तार वाली चाशनी बनी है या दो तार वाली, आपको सिंपल चाशनी बनानी है। आप देख सकते हो कि पूरी जो चीनी है वो घुल चुकी है और इसका कलर है वो भी चेंज हो चुका है। जो खोआ था आप देख सकते हो वो मैंने फ्रिज में रखा था, इसलिए थोड़ा सा जमा हुआ है। आप इसमें चाहो तो इलायची के दाने भी डाल सकते हो। इसको मैं अच्छी तरह से घोल लूँगी। अब इसमें डाल देंगे हम खोआ। खोआ आप देख सकते हो कि थोड़ा थोड़ा आपको <clears throat> वाइट सा लग रहा होगा। एक्चुअली ये फ्रिज में रखा हुआ था ना, तो, तो ये जम गया है। अब आप देखिएगा ये बिल्कुल ही घुल जाएगा चाशनी में। बस इसको हिलाते जाना है, क्योंकि अभी ये थोड़ा सा ठंडा है ना, इसलिए ऐसा लग रहा है। क्योंकि अगर आप फ्रेश बना रहे हो तो ऐसा नहीं होता, लेकिन अगर अगर आप फ्रिज में रखोगे तो, तो ऐसा ही होता है जमने से। आप देख सकते हो कि इसमें मैं ज़्यादा से ज़्यादा कड़छी चला रही हूँ ताकि जो हमारा खोआ है वो बिल्कुल मेल्ट हो जाए। इसको ऐसे नहीं है कि आपने रेड करना है या भूनना है, ऐसा कुछ नहीं है। बस आपको चाशनी में अच्छी तरह से इसको मिला देना है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, क्योंकि ये प्योर खोआ की बर्फ़ी है। इसमें कोई भी मिलावट नहीं है, कोई हम मैदा नहीं डाल रहे, कुछ भी नहीं डाल रहे। गैस को लो फ्लेम पर ही रखिए ताकि ये नीचे ना लगे। नीचे तो वैसे लगती नहीं है क्योंकि चाशनी पहले थी। आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल मेल्ट हो चुका है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब मैं इसको एक, एक बर्तन में निकाल रही हूँ। मेरे पास यहाँ पर लोहे वाला बर्तन नहीं है जिसमें बर्फ़ी को जमाते हैं, तो एक डब्बा है उसमें ही मैं जमा रही हूँ इसको, क्योंकि मैं थोड़ी सी क्वांटिटी में बना रही हूँ इसलिए। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो आप उसी बर्तन में बर्फ़ी को निकालिएगा। आप देख सकते हो कि ऐसे मैंने निकाल लिया है।
अब इसको मैं यहाँ पर लिया है बादाम, थोड़े से इनको काट के एक साइड डालूँगी। आधी तो मैं सिंपल बनाऊँगी और आधी ड्राई फ्रूट वाली बनाऊँगी। आप चाहो तो सारी ही ड्राई फ्रूट वाली बना सकते हो, लेकिन हमारे यहाँ नहीं खाते इतना ज़्यादा, तो मैं आधी में ही ड्राई फ्रूट को डालूँगी। आप चाहो तो इसको कद्दूकस भी कर सकते हो, लेकिन मैं सिर्फ काट के ही डाल रही हूँ। आप देख सकते हो कि अभी से कलर कितना अच्छा लग रहा है। अब इस जब ये जम जाएगी ना तो देखिएगा कि कलर कितना अच्छा आएगा इसका। आप इस पर पिस्ता, काजू ये चीज़ें भी डाल सकते हो। मैं यहाँ पर सिर्फ आपको बना के दिखा रही हूँ। आप देख सकते हो कि ठंडा होने के बाद इसका कलर कितना अच्छा आया है। अब मैं इनको काट लूँगी, क्योंकि अगर ज़्यादा हार्ड जो हार्ड हो जाएगी तो फिर इसके जो पीस है वो अच्छे से नहीं कटेंगे, इसलिए मैं इसको पहले ही काट दूँगी। आप चाहो तो बड़े पीसेस भी बना सकते हो, मैं यहाँ पर छोटे-छोटे आपको बना के दिखा रही हूँ। एक तरफ तो सिंपल हो गई और एक तरफ ड्राई फ्रूट वाली। एक बार आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो और ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है, क्योंकि घर का ही खोआ है। आप दो या तीन लीटर से भी इतनी बर्फ़ी बना सकते हो। आप देख सकते हो कि बिल्कुल परफेक्ट।